नमस्कार वच्चो आज शिलोजी फैक्ट स्रीज में सॉट वीडियो प्रोग्राम में बहुत महत्पूर्ण चीज है जिसको स्लाइडिंग फिलामेंट थियूरी बोलते हैं यह आपको पता है यह हिस्टलोजी में मिलता है उतक में मिलता है और एक सवाल इसमें आता है तो वै सा फिलामेंट किस पर खिषकता है तो actin filament slide among myosin filament सीधा सीधा answer रखा हुआ है इस theory को किस ने दिया था हक्सले एंड हक्सले दो scientist हैं उन्होंने दिया सवाल नंबर एक कौन सा filament किस पर खिषकता है सवाल नंबर दो इसमें actin और मायोसीन के साथ-साथ, जैसा सिनोनिम्स होता है, थिन और थिक फिलामेंट होता है, उसका यहां पर बनाया गया thin filament slide among thick filament चाहे actin filaments के form में पूछे चाहे thin filament के पूछे हमने आपको दोनों answer दे दिये अगला answer क्या है कि muscle contraction में ATP की requirement है या नहीं तो yes, ATP is required next, कौन सा iron मान स्पेशियों के शंक्चन और पिसार के लिए necessary है, आवश्यक है calcium iron दिया है कभी calcium, mendicium, sodium, potassium ABCD में देता है हमने दिया आपको sodium iron sodium iron रहता कहा है अगला सवाल endoplasmic reticulum में sodium iron का भंडार होता है तो क्या इसको बताया गया endoplasmic reticulum is the storage house of calcium direct NCRT की language और इसी भाषा में हमसे exam में ये मिलता है acetylcholine ये ACH है, आप सभी जानते हैं acetylcholine एक neurotransmitter है ये neurotransmitter generate action potential acetylcholine का role मन स्पेशी के संकुचन और परसार में क्या है तो action potential को generate करता है जिसको हम लोग sort में AMP बोलते है next और last question कितना important है lactic acid deposition causes muscle fatigue मान स्पेशिया क्यों ठक जाती है muscle fatigue होने का क्या कारण होता है उसमें lactic acid का deposition जो होता है ये neuromuscular junction पर होता है ये मान स्पेशियों को ठकान पैदा करता है इसको हम लोग neuromuscular junction बोलते हैं तिये महत्पूर्ण सवालों के शाथ ये sort fact series आपके लिए शंपन हुई चाहूंगा आप इसको like करें share करें, subscribe करें Thank you